Please subscribe my channel, it's really motivate me to make more video for you. Welcome student, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Adaptive Control के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं कि Adaptive Control होता क्या है। हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम सिर्फ ये जानने की कोशिश करेंगे कि Adaptive Control क्या होता है और उसमें कौन-कौन से कंट्रोलर आते हैं और वो किस तरीके की चीज़ों को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। तो जो डेफिनेशन है वो मैंने आपकी स्क्रीन पर शो कर रखी है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। An adaptive control is a controller with adjustable parameters and a mechanism for adjusting the parameter. तो जो Adaptive Control होता है वो हमारे पैरामीटर को एडजस्ट करने में हेल्प करता है। इसके अंदर हमारे दो loop होते हैं। एक loop होता है हमारा normal feedback with process and controller, यानी कि जो हमारा प्रोसेस होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास एक loop होता है और एक loop होता है हमारे पैरामीटर को कंट्रोल करने के लिए। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि कंट्रोल loop होते क्या हैं। तो हमारे दो तरीके के कंट्रोल loop होते हैं, एक होता है हमारा open loop control system और दूसरा होता है हमारा close loop control system. तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, दोनों के डायग्राम मैंने स्क्रीन पर शो कर दिए हैं। तो open loop control system में हमारे पास इनपुट होता है, कंट्रोलर होता है, इसके बाद प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस के थ्रू हम उस चीज़ को सॉल्व कर रहे हैं, देन हमारे पास आउटपुट होता है। तो जो हमारा open loop system है इसमें हमारे इनपुट और आउटपुट में कोई भी कनेक्शन नहीं होता, यानी ये एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं। अगर हम इनपुट को बढ़ाते हैं तो हमारा आउटपुट बढ़ता है, बट ये सेंस नहीं कर पाता। जबकि हमारा जो closed loop system होता है इसमें हमारा एक फीडबैक मैकेनिज्म लगा होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेजरिंग एलिमेंट है जो कि हमारे आउटपुट को मेजर करेगा और हमारे इनपुट सिग्नल को कंट्रोल करता है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि अब जो यहाँ पर हमारे पास आएगा वो हमारा कंट्रोल्ड सिग्नल होगा, यानी कंट्रोल इनपुट होगा। तो जो हमारा open loop system है ये हमारा इंडिपेंडेंट होता है आउटपुट से, जबकि जो हमारा closed loop system है इसमें हमारा जो इनपुट और आउटपुट है ये एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं और ये एक दूसरे को एडजस्ट भी करते हैं with the help of feedback mechanism. जो हमारा open loop system होता है इसका एग्जाम्पल होता है हमारी ट्रैफिक लाइट। जैसे कि आपने देखा होगा कि ट्रैफिक लाइट पर अगर हमारा कोई भी व्हीकल नहीं है बट स्टिल जो उसकी लाइट है वो उतने ही टाइम के लिए open और क्लोज होती है, यानी उसके अंदर कंट्रोलर तो लगा हुआ है बट वो सेंस नहीं कर पाता कि सिग्नल पर ट्रैफिक है या नहीं। बट जो हमारा closed loop system है ये हमारा सेंस कर पाता है आउटपुट को। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका ऑटोमेटिक एसी, जो कि गाड़ियों में आपने देखा होगा एयर कंडीशनर। अगर वो ऑटोमेटिक है तो क्या करता है, वो अपने आप से ही टेम्परेचर को एडजस्ट करता है, मेंटेन करता है। यानी कि सपोज फॉर एग्जांपल एक कार में बहुत सारे आदमी अचानक से अगर बैठ जाते हैं तो थोड़ी देर के बाद टेम्परेचर वापस से मेंटेन हो जाता है। यानी जैसे ही बहुत सारे आदमी उस गाड़ी के अंदर आकर बैठेंगे तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, बट थोड़ी देर के बाद जो ऑटोमेटिक एसी है वो टेम्परेचर को वापस से मेंटेन कर देगा बाय सेंसिंग दी आउटपुट, क्योंकि जो हमारा आउटपुट है वो उसको सेंस करेगा और उसके बाद हमारे इनपुट को चेंज कर देगा। तो ये होता है हमारा open और close loop control system. तो ये open loop और closed loop को समझना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जो हमारा Adaptive Control होता है it is an example of close loop system.
इसके अलावा अगर आप open loop और closed loop को अच्छे से समझना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैंने एक और वीडियो बनाई हुई है जो कि आपको आई बटन में मिल जाएगी या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो अब जान लेते हैं कि जो adaptive Control है, it is an example of close loop system, but वो क्यों डिफरेंट होता है बाकी कंट्रोलर से। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा closed loop system है उसमें हमारा एक फीडबैक loop लगा हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेजरिंग एलिमेंट जो लिखा हुआ है, ये जो loop है यहाँ पर, ये हमारा एक फीडबैक loop लगा हुआ है। बट जो हमारा Adaptive Control होता है उसमें हमारे मल्टीपल लूप्स हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने एक Adaptive Control का एग्जाम्पल लिया है। तो जो नीचे वाला है ये हमारा प्रोसेस loop है और जो ये ऊपर वाला है ये हमारा पैरामीटर loop है, जो कि आप डॉटेड लाइन से देख पा रहे होंगे। तो ये जो ग्रीन बॉक्स से मैंने हाईलाइट किया है ये हमारा पैरामीटर फीडबैक loop है और ये जो हमारा रेड कलर से शो हो रहा है ये हमारा है प्रोसेस loop. अब ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं इनको हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, तो ये एक हमारा एग्जाम्पल है जिसमें हमारा Adaptive Control यूज़ हुआ था। तो अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि प्रोसेस loop क्या होता है और पैरामीटर loop क्या होता है। चलिए जान लेते हैं कि एक हमारे पास ऑटोमेटिक एयरफोर्स प्लेन है या फिर कोई ऑटोमेटिक प्लेन है जिसके अंदर 100 पैसेंजर बैठे हुए हैं। अगर हम उस प्लेन को उड़ाते हैं और हम उसमें एक close loop control system लगाते हैं, यानी कि वो फ्लाइट की हाइट को एडजस्ट करेगा, जिस हाइट पर हमने प्लेन को उड़ाना है वो उस हाइट को मेंटेन रखेगा। तो फॉर एग्जांपल जो हमारा प्लेन का वेट है और जो हमारे पैसेंजर्स का वेट है वो सारी चीज़ें हमें उस control system में डालनी पड़ेगी और उसके अकॉर्डिंग वो उसको सॉल्व करेगा और वो उस हाइट को मेंटेन करके रखेगा। तो इसमें जो यूज़ होने वाले जितने भी पैरामीटर्स हैं, फॉर एग्जाम्पल जो फिक्स पैरामीटर्स हैं, जैसे कि हमारा प्लेन का वेट हो गया, पैसेंजर का वेट हो गया, इसके अलावा जो और भी लगेज है या पैसेंजर का जो सामान है उसका वेट हो गया, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी फिक्स्ड हैं, वो चेंज नहीं होगी विद रेस्पेक्ट टू टाइम। तो इन सब की प्रोग्रामिंग हमारी आती है नीचे वाले loop के अंदर, यानी कि प्रोसेस loop के अंदर। बट जो चीज़ें टाइम के साथ चेंज होने वाली हैं वो आती हैं हमारी पैरामीटर loop के अंदर, यानी कि ऊपर वाले loop के अंदर, जो कि हमारे टाइम के साथ चेंज होती रहती हैं। तो वो कौन से पैरामीटर हैं? तो अगर ये प्लेन हमारा उड़ रहा है और टाइम के साथ साथ जो इसके अंदर फ्यूल भरा हो, यानी कि जो डीजल भरा होगा, वो टाइम के साथ साथ कंज्यूम होना स्टार्ट हो जाएगा और उस डीजल का भी कुछ ना कुछ वेट होगा जो कि टाइम के साथ घटता रहेगा। तो जिसकी वजह से होगा क्या कि जो प्लेन का वेट है वो थोड़ा कम हो जाएगा, यानी कि जो टोटल वेट है वो भी कम हो जाएगा और हमारी जो, हमें जो हाइट मेंटेन करनी थी वो हाइट मेंटेन नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि जो ओवरऑल वेट है प्लेन का, वो थोड़ा कम हो जाएगा। यानी ये वो पैरामीटर है जो कि टाइम के साथ हमारा चेंज हो रहा है। तो Adaptive Control क्या करता है? Adaptive Control इन चेंज होने वाले पैरामीटर को कंट्रोल करता है ताकि हम डिज़ायर्ड आउटपुट यानी जो हमारी डिज़ायर्ड हाइट थी उसको मेंटेन रख सकें। यानी कि जो हमारा ये प्रोसेस कंट्रोल लूप है ये हमारे वापस से आउटपुट को सेंस करे और जो पैरामीटर चेंज हो रहे हो उनको चेंज करे और जो हमारा इनपुट है उसको हमें कंट्रोल्ड सेटिंग के साथ प्रोवाइड करे, यानी कि जो हमारा आउटपुट है, जो डिजायर्ड हाइट है, हम उसको मेंटेन कर पाएँ। तो ये है हमारा एग्जाम्पल Adaptive Control का। अब हम Adaptive Control के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें Adaptive Control के अंदर आती हैं। तो ये मैंने यहाँ पर कुछ Adaptive Control के एग्जाम्पल शो किए हुए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे gain scheduling, model reference adaptive control, self tuning regulator और डुअल कंट्रोल। ये सारे के सारे ही हमारे Adaptive Control कहलाते हैं, जिसमें हम मल्टीपल लूप्स यूज़ करते हैं इनपुट और आउटपुट को सेट करने के लिए। तो आई होप कि अब आपको क्लियर हो गया होगा कि Adaptive Control क्या होता है। इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching. Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.